candid aman, कहानियों का स्मगलर।
शादी की पहली रात Vedika आ पहुंची है SR के रूम में। सहमी हुई Vedika के लिए SR का घर किसी जेल से कम नहीं है और इस कैद खाने में उसे रहना है शेर के पिंजरे में। कैसी रही दोनों की पहली रात एक ही रूम में, जब SR की नजरों में नहीं है Vedika के लिए नरमी और Vedika के अंदर है SR का डर। आइए सुनते हैं क्या हो रहा है दोनों के बीच। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल candid aman को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारी कहानी को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया है, तो क्या कर रहे हो दोस्त? हमारा चैनल अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, एंटरटेनमेंट भरपूर आपको यहां पर मिलता रहेगा, ये मेरी गारंटी है। चलिए शुरू करते हैं कहानी को। Vedika सीढ़ियां चढ़ते हुए अपने दिल की धड़कनों को थामे हुए SR के रूम की तरफ बढ़ रही थी। SR के रूम के बाहर आकर Vedika के कदम थम चुके थे। Vedika की हिम्मत जवाब दे रही थी SR के रूम में एंटर होने की सोचकर ही, लेकिन Vedika, Vedika ने हिम्मत की और आखिर SR के रूम के हैंडल को घुमा दिया। Vedika ने रूम में कदम रखा। अंदर का डेकोर ग्रे, व्हाइट और ब्लैक रंग का था। रूम के सेंटर में एक बड़ा सा बेड था जिसके पीछे एक बहुत बड़ा सा उकेरा हुआ वॉल साइज का प्लेनेट बना हुआ था, जिसके साइड से लाइट्स रिफ्लेक्ट होकर रूम को हल्का हल्का रोशन कर रही थी। सफेद रंग के बड़े से बेड पर एक ब्लैक कलर की साटन की बेडशीट बिछी हुई थी। बेड के ऊपर सलीके से एक सफेद रंग का मखमली ब्लैंकेट बिछा हुआ था। फ्लोर पर एक ग्रे रंग का कार्पेट बिछा हुआ था। रूम के कॉर्नर में एक बड़ा सा लैंप भी था जिससे पीले रंग की रोशनी रूम के उसी कोने में बिखर रही थी। सामने एक बड़ा सा टीवी लगा हुआ था। वॉल्स पर काफी सारी मॉडर्न पेंटिंग्स भी लगी हुई थी। वहीं रूम के कॉर्नर में वॉशरूम था जिसका डोर इस समय बंद था। रूम में एक बड़ा सा आठ सीटर का सोफा डला हुआ था। उस पूरे रूम का ऑरा बहुत डार्क था, एकदम SR के नेचर की तरह। Vedika ने अपने कदम आगे बढ़ाए तो उसकी नजर बेड पर SR के निकाल कर रखे गए कपड़ों पर गई। इससे पहले वो कुछ सोचती या समझती, वॉशरूम का डोर खुला और SR अपनी वेस्ट से नीचे टाल बांधे आधी भीगी हालत में अपने बालों को हैंड टाल से सुखाते हुए एंटर होता है। SR को यूं इस तरह से अपने सामने देखकर Vedika ने अपने चेहरे को फौरन उसकी तरफ से फेर लिया था। Vedika को अपने रूम में देखकर SR की आईब्रो तन चुकी थी। Vedika अभी भी उसी शादी की साड़ी में सजी बिखरी हालत में खड़ी हुई थी। SR ने गुस्से में अपने कदम उसी हालत में Vedika की तरफ बढ़ा दिए। Vedika को SR अपनी ओर बढ़ता हुआ महसूस हो रहा था। Vedika ने सहमते हुए अपने कदम को आगे डोर की तरफ बढ़ाया ही था कि तभी SR ने Vedika के हाथ को पीछे से होल्ड कर लिया और अपनी ओर झटके से खींच लिया। Vedika की पीठ SR के सीने से जा लगी थी।
Vedika इस समय एस आर के अपने करीब आने से बुरी तरह से सहम चुकी थी। Vedika ने अपने हाथ को एस आर से झटक कर छुड़ाने की कोशिश तो की, लेकिन S R S R Vedika को खींचते हुए अपने साथ बेड की तरफ ले आया था। Vedika समझ चुकी थी कि एस आर आगे क्या करना चाहता है। एसआर ने Vedika को उसकी बाजू से थामते हुए उसे बेड पर पटक दिया। Vedika सहमते हुए बेड के एक कोने में सिमट चुकी थी। एसआर ने जल्दी ही Vedika के पांव को थामते हुए उसे अपने करीब खींच लिया। Vedika ने घबराते हुए उससे कहा, Please SR, don't do this. SR Vedika के नजदीक आया तो Vedika बेड पर एसआर से दूरी बनाते बनाते बेड पर ही बिछ चुकी थी। एसआर ने Vedika के ऊपर झुकते हुए उसकी चिन को अपने एक हाथ में थामा और उससे कहा, मैंने किया क्या है अभी Vedika, तुम मुझसे इतना क्यों घबरा रही हो? Vedika ने घबराते हुए एसआर की ब्रॉड चेस्ट पर अपने दोनों हाथ जमा दिए। ठीक उसी वक्त एसआर ने Vedika के दोनों हाथों को थामते हुए उसे खींचकर बेड पर सीधे बैठा दिया और उससे कहा, stay like this and don't move. इतना कहते हुए एसआर Vedika के पास से उठकर अपने रूम में लगी एक ड्रॉर की तरफ बढ़ गया। एसआर अभी भी उसी हालत में था जिसमें वो रूम से बाहर आया था। एसआर ने उस ड्रॉर में से फर्स्ट एड बॉक्स निकाला और उसे लिए वो वापस Vedika की तरफ बढ़ गया। Vedika सहमी हुई बेड के हेड से लगभग चिपकी बैठी थी जब एसआर ने उसकी कलाई को थामते हुए उस पर बंधे अपने खून से सने रुमाल को खोल दिया। Vedika एक टक एसआर की तरफ हैरानी से देख रही थी। एसआर ने फर्स्ट एड बॉक्स को साइड में रखा और उसमें से कॉटन बॉल को निकालते हुए एंटीसेप्टिक लिक्विड से Vedika की कलाई पर बने जख्म को साफ किया। एसआर ये सब बड़े ही इत्मीनान से कर रहा था। एसआर के उस कॉटन बॉल से अपनी चोट के टच करते ही Vedika के मुंह से आंख निकल गई। आउच! Vedika ने अपनी आंखों को दर्द से कसकर बंद कर लिया। उसके मासूम चेहरे पर एसआर को दर्द साफ नजर आ रहा था। Vedika अभी कम उम्र की थी और उसमें अभी हिम्मत की भी कमी थी। एसआर ने कुछ पल Vedika के चेहरे को देखा और फिर उसने Vedika की कलाई को अपने होंठों के नजदीक करते हुए उस पर फूंक मारी तो Vedika ने आहिस्ता आहिस्ता से अपनी आंखें खोल ली। Vedika हैरानी से एसआर की इस हरकत को ही देख रही थी। वो उसे किसी छोटे बच्चे की तरह ट्रीट कर रहा था। एसआर ने एक नजर Vedika की तरफ देखी और अब एंटीसेप्टिक ऑइंटमेंट को Vedika की कलाई पर लगाते हुए उसकी कलाई पर बैंडेज बांध दी।
Vedika की कलाई में जो कुछ चूड़ियां बची थी उन्हें भी एसआर ने संभालते हुए उसकी कलाई से निकाल दिया, जिसके बाद एसआर ने उस फर्स्ट एड बॉक्स को नाइट स्टैंड पर रख दिया। एसआर एक बार फिर से Vedika की तरफ पलटा और उसने Vedika के हाथ को अपने हाथ में थामते हुए उसे बेड से खड़ा कर दिया। Vedika समझने की कोशिश कर रही थी कि आखिर एसआर आगे क्या करना चाहता है, लेकिन Vedika को जल्दी ही उसके इस सवाल का जवाब मिल चुका था। जब एसआर ने उसे खींचते हुए वहां से सीधे अपने रूम में डले उस बड़े से ग्रे रंग के सोफे की तरफ धकेल दिया। Vedika उस कोजी से सोफे में लगभग समा चुकी थी। एसआर ने सोफे पर बिछ चुकी Vedika के ऊपर झुकते हुए कहा, आज से यही तुम्हारा बेड है। अगर तुम मेरे रूम में रहोगी तो यहीं सोओगी तुम। एंड डोंट मेक नॉइस, मुझे शोर पसंद नहीं है। Vedika बड़ी बड़ी मासूम आंखों से एसआर की तरफ ही देख रही थी। जब एसआर ने Vedika को लगभग डांटते हुए उससे कहा, do you understand what I just said? Vedika ने हाँ में सर हिलाया तो एसआर ने Vedika को मिमिक करते हुए कहा, से येस और नो, मुझे इशारों की लैंग्वेज समझ में नहीं आती है, गूंगी तो नहीं हो तुम? Vedika ने सहमते हुए जवाब दिया, हाँ। हाँ। एसआर ने Vedika की चिन को अपने हाथ में लेते हुए कहा, that's like a good girl. इतना कहते हुए एसआर सीधा खड़ा हुआ और उसने अपनी कमर पर बंधे टाल को ठीक किया और वहां से अपने बेड की तरफ बढ़ गया। Vedika इस हालत में उस सोफे से चिपक कर एक हो चुकी थी। इधर एसआर ने अपने बेड के नजदीक आते हुए अपने कपड़े उठाए और उन्हें वहीं रूम में Vedika की नजरों के सामने पहनना शुरू कर दिया। Vedika एसआर की इस बेशर्मी पर बेहद हैरान थी। उसने अपनी आंखों को अपने दोनों हाथों से बंद कर लिया। एसआर ने जब Vedika को क्यूट अंदाज में अपनी आंखों को बंद किए हुए देखा तो उसने अपने कदम एक बार फिर से Vedika की तरफ बढ़ा दिए। एसआर ने Vedika के ऊपर एक बार फिर से झुकते हुए उसके दोनों हाथों को उसकी आंखों से हटाते हुए उससे कहा, इस तरह के नज़ारों की आदत डाल लो तुम। I know कि तुम बीवी बनने के लिए थोड़ी छोटी हो, लेकिन अब कुछ नहीं किया जा सकता। अब तुम मेरी बीवी हो, सो जस्ट चिल। Vedika ने एसआर के बोलते ही फौरन हाँ कहा तो एसआर ने मुस्कुराते हुए उसकी चिन को एक बार फिर से अपने हाथों में थामते हुए कहा, इतनी जल्दी सीख गई तुम Vedika, गुड गर्ल। एसआर के चेहरे पर मुस्कुराहट बरकरार थी। एसआर ने आगे कहा, ऐसा लग रहा है कि एक नहीं दो बच्चों को ले आया हूं मैं। एसआर यूं ही सिर्फ अपने नाइट वेयर के पजामे को पहने वहां से बेड पर आकर लेट चुका था। इधर Vedika अपने आप में सिमट चुकी थी। Vedika को अपने दोस्त अभी की फिक्र हो रही थी, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रही थी। उसकी एसआर से पूछने की हिम्मत भी नहीं हो रही थी और किसी से कांटेक्ट करने के लिए तो उसके पास फोन तक नहीं था। Vedika खामोशी से लेटे पर सीलिंग पर बने खूबसूरत पैटर्न को देख रही थी। इधर एसआर ने बेड पर लेटते ही सबसे पहले अपने फोन से कॉल लगाया। Vedika का पूरा ध्यान था एसआर की बातों पर। एसआर ने एक आदमी से पूछा, कैसा है वो?
इधर से जवाब सुनने के बाद एसआर ने ओके कहा और फोन रख दिया। एसआर ने बेड पर लेटे लेटे Vedika से कहा, जिंदा है तुम्हारा दोस्त? Vedika ने जब एसआर की बात सुनी तो उसने चैन की सांस ली। यही तो बस वो तब से जानना चाहती थी। Vedika ने सोफे पर करवट ली और अब वो सोने की कोशिश कर रही थी। रात में Vedika को करवट बदलते बदलते लगभग दो बज चुके थे। इधर एसआर गहरी नींद में सो चुका था। Vedika को ठंड लगी थी। एसआर के रूम का एसी काफी कम टेम्परेचर पर चला होने की वजह से Vedika के लिए ठंड में सोना मुश्किल हो रहा था। Vedika ने अपने दोनों पांवों को अपनी साड़ी में समेट लिया। अपने दोनों हाथों को भी Vedika ने साड़ी के पल्लू में समेट लिया था। खुद में सिमटी Vedika को देर रात नींद नहीं आई थी। इधर अभिमान इंडिया लैंड हो चुका था। अभिमान के लैंड होते ही एक चमचमाती ब्लैक मर्सिडीज उसको लेने आई थी। अभिमान एयरपोर्ट से बाहर आया। छह फीट की लंबी चौड़ी हाइट, गठा हुआ शरीर, चार्मिंग लुक्स, कर्ली बाल और चेहरे पर गंभीर भाव लिए ए एस आर। उसके कदम वहां से सीधे अपनी कार की तरफ बढ़ रहे थे। एक आदमी उसके लगेज को संभालने के लिए उसके पीछे पीछे चल रहा था। उस शख्स ने ए एस आर के लगेज को कार में रखा और ड्राइवर ने कार का डोर खोल दिया। ए एस आर कार में बैठा और उसने वहां से सीधे हॉस्पिटल चलने के लिए कहा, जहां उसका भाई अपनी जिंदगी के लिए लड़ रहा था। ए एस आर की डीप ब्राउन आईज गुस्से में जल रही थी। उसकी आंखों में इंतकाम था। वो उस शख्स को छोड़ने वाला नहीं था जिसने ये सब किया था। ए एस आर को इतना तो पता था कि ये सब बजाज फैमिली के घर पर हुआ है, लेकिन इसके पीछे पूरी कहानी ए एस आर को पता ही नहीं थी। ए एस आर की कार एयरपोर्ट से सीधे हॉस्पिटल के रास्ते पर थी और जल्दी ही वो हॉस्पिटल पहुंच चुका था। ए एस आर ने हॉस्पिटल के रिसेप्शन पर पता किया तो पता चला कि अभिमन्यु का ऑपरेशन हो चुका है। ए एस आर दौड़ते हुए वहां पहुंचा तो मिस्टर राजेश बजाज और वैदिक बजाज उसे वहीं नजर आए। वैदिक को देखकर ए एस आर अपने गुस्से पर काबू नहीं कर पाया और उसने आगे बढ़ते ही सबसे पहले वैदिक के कॉलर को पकड़ लिया। वैदिक ने ए एस आर से कहा, I am really sorry Abhiman, I am really sorry. इस सब की वजह मैं हूं। ये सब मेरी वजह से हो रहा है। आज अभी इस हालत में मेरी वजह से है और वो वो जालिम मेरी बहन से जबरदस्ती शादी करके अपने साथ ले गया है और मैं मैं कुछ भी नहीं कर पाया। वैदिक के मुंह से निकलते ये शब्द ए एस आर के दिल को चीर गए थे। ए एस आर को अपने कानों पर भरोसा नहीं हो रहा था। उसने चौंकते हुए कहा, व्हाट? Vedika की शादी हो गई है? कौन है वो जिसने मेरे भाई का यह हाल किया है? नाम बताओ मुझे उसका। क्या करेगा ए एस आर? क्या ए एस आर के दिल में है Vedika के लिए फीलिंग्स? क्या बच पाएगा अभिमन्यु? कैसी होगी इस रात की सुबह? जानेंगे कहानी के आगे के सफर में। आप बने रहिए candid aman के साथ।